यार इंडियंस होते हैं HAIRY एज। अब ये एक सच बात है, मैं कोई इंडियन पे अटैक नहीं कर रहा हूं, मैं भी इंडियन ही हूं, लेकिन अब है रियलिटी कि हम लोग के ज्यादा बाल होते हैं। अब आप कहोगे हमने तो ऊपर कपड़े पहने हुए हैं, क्या फर्क पड़ता है अंदर कितने बाल हैं। तो यार अपनी पूरी बॉडी के बालों को अच्छे से ग्रूम करना आपके लिए फायदेमंद ही होगा। स्टडीज ने शो किया है कि जो अपने बॉडी के बालों को ट्रिम्ड रखते हैं, छोटे रखते हैं, उनको बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन कम होते हैं। मतलब जो आपके थाइस पे या बैक पे पिंपल्स वगैरह होते रहते हैं वो कम होंगे। और यार जितनी आजकल बाहर गर्मी चल रही है ना, आप सब कुछ करना चाहते हो जिससे कि आप थोड़ा सा कम गर्म फील करो। एयर तो देखो इंसुलेटर होता है, तो जितने छोटे बाल होंगे उतना ही आपकी बॉडी हीट रिलीज हो पाएगी। एंड इसका मेरे हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट फायदा यह भी है कि आपकी सेक्स लाइफ बहुत बेटर हो जाएगी। What's up bro, welcome welcome back to BeYourBest. मैं हूं san kalra एंड आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा डिफरेंट तरीके आपकी बॉडी से हेयर रिमूव करने के। एंड वीडियो में एक गिव अवे भी है, तो एंड तक पूरा बहुत ध्यान से देखना। And to BeYourBest in looks and personality अभी सब्सक्राइब करो for new videos every single week. And सारे पॉइंट्स ध्यान से सुनना ताकि आप आपकी बॉडी के टाइप के हिसाब से, आपकी स्किन टाइप के हिसाब से सही वाला मेथड चूज कर पाओ। सबसे पहला तरीका है उनको ट्रिम करना। अब trimmer कौन सा यूज करोगे ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अच्छी क्वालिटी का, अच्छे ब्लेड्स वाला लेना, नहीं तो आपकी स्किन पे बहुत सारे कट्स पड़ेंगे। एंड आपकी बॉडी के ना कुछ कुछ एरिया थोड़े से ज्यादा सेंसिटिव होते हैं, जैसे कि आपकी नी कैप, जैसे कि आपका प्राइवेट एरिया, वहां पे अगर आपको अगर थोड़े से भी कट्स पड़ गए ना, बहुत दर्द होगी। trimmer की बेस्ट बात यह है कि आप इसको खरीद के खुद घर पे सब कुछ कर सकते हो। वैसे आप जा सकते हो सालो, वहां पे भी trimmer से आपकी body hair हटाने को बोल सकते हो, बट आप घर पे भी कर ही सकते हो। एंड यार आप trimmer यूज कर सकते हो अपनी आर्म्स पे, अपने लेग्स पे, अपने चेस्ट स्टमक एरिया पे, आपकी बैक पे, एंड इवन आपके प्राइवेट एरियाज में, आपकी underarms पे और अपनी बियर्ड पे तो खैर कर ही सकते हो। यार trimmer यूज करने का एक काफी अच्छा पॉइंट ये होता है कि आपको ज्यादा दर्द नहीं होता अगर आप अच्छी क्वालिटी का trimmer यूज कर रहे हो तो। और trimmer यूज करने के बाद भी जो आपके बाल आते हैं वो उतने इची नहीं होते, अनटिल अनलेस कोई ऐसा एरिया है जैसे कि आपके प्राइवेट एरिया का अंदर वाला पार्ट, अगर आप उसको ज्यादा ही जीरो नंबर पे ट्रिम कर दोगे तो आपको इची लगेगा। अगर आप अपने underarms को trimmer से काटते हो तो मेरे को तो देखो आदत हो गई है, उसके बाद मैं उसको मेंटेन भी कर लेता हूँ तो मेरे को ज्यादा इची नहीं लगता। लेकिन अगर आप पहली बार underarms में trimmer यूज कर रहे होगे और जीरो नंबर पे यूज करके पूरा हटा दोगे तो आपको थोड़ा सा इची लगेगा दो दिन। बस trimmer यूज करने से पहले याद रखना कि आपकी बॉडी ड्राई होनी चाहिए, पसीना नहीं आ रहा होना चाहिए, नहीं तो फिर आपके सारे बाल आपके trimmer से चिपक जाएंगे। एंड trimmer यूज करने के बाद भी अपनी बॉडी को थोड़ा मॉइस्चराइज करना मत भूलना, क्योंकि ऑब्वियसली आपने एक गर्म मेटल की चीज से अपनी बॉडी पे छीला है तो ऑब्वियसली उसको थोड़ा सा सूदिंग इफेक्ट देना पड़ेगा। अब अपनी body hair हटाने के लिए trimmer कैसे यूज करते हैं और कौन सा यूज करते हैं उस पर एक डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा मैं, अगर इस वीडियो पे आप 5000 लाइक्स करवा दोगे। एक्चुअली वीडियो देखने के बाद मेरे को कमेंट्स में बताना कि जितने भी मैंने वेज बताए हैं उसमें से आपको कौन से वाले पे एक स्पेसिफिक वीडियो चाहिए जिसमें आपको अच्छे से सिखाऊं कि वो चीज कैसे करनी है। एंड यही है गिव अवे का क्वेश्चन। नेक्स्ट तरीका बाल हटाने का है शेव करना। शेव करना मतलब कि एक ब्लेड से या एक रेजर से बालों को बिल्कुल क्लोजली हटा देना। अगेन शेव आप घर पे भी कर सकते हो, बाहर भी जाके करवा सकते हो। एंड क्योंकि शेव से आपका एकदम ही वो एरिया स्मूथ हो जाता है, मतलब कि एकदम बाल बहुत क्लोजली हट जाते हैं, तो मैं रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप अपने हाथों पे या अपने पैरों पे ये करो, क्योंकि फिर आपके हाथ और पैर एकदम चिकने दिखेंगे। मतलब वो लुक मुझे पसंद नहीं है। अगर आपको चिकने हाथ और पैर देखने हैं तो आपकी मर्जी। हाँ, अब जैसे एरियाज जैसे कि बैक हो गई आपकी, तो वहां आप शेव कर सकते हो, क्योंकि वहां तो सेंस बनेगा कि आप सारे ही बाल हटा दो यार। लेकिन अपने प्राइवेट एरियाज में गलती से भी रेजर मत यूज कर देना, कुछ कट के भी गिर सकता है। और अब क्योंकि आप एक ब्लेड यूज कर रहे हो शेव करने के लिए, तो देखो रिस्क बहुत होता है कि आपको कहीं थोड़ा सा कट पड़ गया ना, और यार बहुत दर्द होती है। और शेव करने के बाद ऐसा भी होता है कि उस टाइम तो बहुत स्मूथ स्किन लगती है, बट उसके बाद जो बाल आते हैं वो थोड़े से शार्प लगते हैं आपको। ऐसा नहीं कि शेव करने की वजह से मोटे बाल आ गए या कुछ हो गया, लेकिन आपने इतनी नीचे तक शेव कर दिया, उसके बाद थोड़ा सा ही बाल आएगा तो आपको बहुत रफ लगेगी स्किन। तो इसलिए शेव करने से पहले कोई अच्छी शेविंग फोम या शेविंग क्रीम यूज करो, उस एरिया पे लगा लो ताकि वो एरिया थोड़ा सा स्मूथ हो जाए, जिससे कि जब आप शेव करो तो आपको प्रॉब्लम ना हो। बेसिकली जो हेयर होते हैं ना, उनके अराउंड का जो एरिया होता है वो थोड़ा सा लूज हो जाता है, तो हेयर अच्छे से कट पाते हैं। और ट्रिमिंग की तरह ही शेव आपको हमेशा अगेंस्ट द ग्रेन करना चाहिए, मतलब कि जहां से आपके बाल जिस डायरेक्शन में निकले हुए हैं उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में करना चाहिए। और शेव करने के बाद आफ्टर शेव लोशन जरूर लगा लेना, क्योंकि छोटे-छोटे बहुत माइनर कट्स तो पड़ते ही पड़ते हैं, उसके ऊपर आफ्टर शेव लोशन लगा लोगे तो वो एरिया का एक्चुअली बैक्टीरिया वगैरह किल हो जाएंगे। तो अगर आप शेव करते हो तो आपको करीब हर दो हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार शेव करना होगा, डिपेंडिंग ऑन आपकी हेयर ग्रोथ कैसी है। अगर मैं एवरेज तीन हफ्ते भी लेके चलूं तो पूरे साल में करीब सत्रह बार आपको शेव करना पड़ेगा। और एक रेजर अगर आपका समझ लो पांच बार शेव पे भी चल रहा है तो आपको करीब तीन चार रेजर खरीदने होंगे, और करना है इसको नहाने वाले एरिया में ही पानी वानी शावर वावर चला के। बट एनीवे तीन चार रेजर खरीदोगे, एक शेविंग जेल खरीदोगे तो आपका जो टोटल कॉस्ट होगा वो trimmer से कम ही आएगा, लेकिन हाँ यहाँ पे पेन भी थोड़ा सा ज्यादा है और रिस्क भी ज्यादा है कट्स वगैरह का। एनीवे चलते हैं नेक्स्ट तरीके पे, जो कि है एक एपिलेटर यूज करना। यार एपिलेटर का मतलब होता है कि जैसे हम आईब्रोज के बीच के बाल हटाने के लिए एक प्लकर यूज करते हैं ना, ट्वीजर यूज करते हैं, उसी चीज को अगर आप एक मशीन बना दोगे जो धड़ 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 करके प्लक कर दे तो वो एपिलेटर होती है। यार एपिलेटर सैलो वगैरह में अवेलेबल नहीं होता, मेरे को भी इस मेथड का तब पता चला था जब मैंने अपनी मम्मी के वॉशरूम में देखा था एक एपिलेटर। एपिलेटर को आप मेरे हिसाब से यूज कर सकते हो कहीं पे भी नहीं, किसी बॉडी पार्ट पे मत यूज करना एपिलेटर, क्योंकि इससे इतनी दर्द होती है कि आप सोच नहीं सकते। और जिनकी सेंसिटिव स्किन है ना मेरे जैसी, उनको तो वहां पे दाने हो जाएंगे कुछ टाइम के लिए। अब क्योंकि एपिलेटर आपकी रूट से बाल उखाड़ देता है तो आपकी स्किन सॉफ्ट तो हो ही जाएगी, और जो वापस बाल आएंगे वो हार्ड भी नहीं आएंगे, एकदम सॉफ्ट आएंगे। लेकिन यार किसको चाहिए इतने सॉफ्ट बाल कि आपको इतना दर्द झेलना पड़े कि आंखों से आंसू आ जाए। बट एनीवे एपिलेटर यूज करने के लिए बाकी चीजों की तरह ही पहले आपकी स्किन ड्राई होनी चाहिए, तो पाउडर वगैरह वगैरह डाल के आप ड्राई कर सकते हो। एंड एपिलेटर बिल्कुल trimmer की तरह चलाना होता है, आपको अपनी स्किन के ऊपर चलाओगे तो वो बाल उखाड़ता रहेगा। बस एंड में प्लीज, चाहे आपकी स्किन सेंसिटिव हो या ना हो, प्लीज कोई अच्छा सा लोशन या एलोवेरा जेल लगा लेना। अब एपिलेटर भी ना ऑलमोस्ट trimmer जितना ही महंगा आता है। अगर आपको अपनी स्किन नेक्स्ट लेवल स्मूथ चाहिए, मतलब फालतू की स्मूथ चाहिए, तो आप एपिलेटर ले सकते हो, बट फिर इतना दर्द होगा कि आप अपने ब्रेकअप का दर्द भूल जाओगे। नेक्स्ट तरीका बाल हटाने का है एक hair removal क्रीम यूज करना, बट केमिकल्स वाली नहीं। यार बेसिकली इस क्रीम में ऐसी कुछ चीजें होती हैं जो आप अपनी स्किन पे लगाओगे, बेसिकली बालों पे लगाओगे तो वो बाल वहां से रूट के साइड से टूट जाएंगे और आप फिर साफ करोगे तो वहां से हट के निकलेंगे। लेकिन मार्केट में कुछ क्रीम्स आती है जिनमें केमिकल्स होते हैं। अब वो हार्मफुल केमिकल्स हैं या नहीं है वो एक अलग डिबेट है, बट मैं तो कह रहा हूँ जब ऐसी क्रीम्स हैं जिसमें केमिकल्स हैं ही नहीं और वो सेम तरीके से काम कर रही हैं, कुछ एडिशनल बेनिफिट वेस्ट नहीं हो रहा आपका, तो फिर वही यूज़ कर लो। बाय the way जितनी भी चीज़ों की मैं बात कर रहा हूँ उन सबके लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डालूंगा ही डालूंगा। अब बात आती है कि आप इस क्रीम को कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हो। मुझे पता है सबके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा है। हाँ, क्रीम सबसे आसान तरीका है बाल हटाने का, एंड हाँ कुछ क्रीम्स को आप अपने प्राइवेट एरियाज में भी यूज़ कर सकते हो। यार बेसिकली जो केमिकल वाली क्रीम्स होती है ना, वो अगर आप अपनी चेस्ट या आर्म्स वगैरह पे यूज़ करते हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, ठीक है, कोई आपकी स्किन खराब नहीं होगी। लेकिन जब आप अपने प्राइवेट एरिया पे यूज़ करते हो आपको बहुत जलन होगी दो दिन तक। लेकिन अगर आप कोई नेचुरल वाली यूज़ कर रहे हो तो वो आपको जलन नहीं होगी। तो मैंने एक नेचुरल वाली ट्राई करके देखी थी, वो कोई जलन नहीं हुई, बढ़िया सारे बाल वाल हट गए। कॉन्ग्रेचुलेशन, मैंने आपको एक सुपर प्रोडक्ट ढूंढ के दिया है। मतलब थैंक्स बोलो कमेंट्स में, सुपर थैंक्स भेजो अभी इस वीडियो पे एक्टिवेटेड है।
कोई तरीका है भीख मांगने का?
एंड क्योंकि ये क्रीम है तो इससे पेन आपको नहीं होता है, लेकिन हाँ इसको यूज़ करने के बाद थोड़ी सी ऐसे मिंट मिंट टाइप की थोड़ी हल्की सी जलने वाली कह सकते हो फीलिंग आती है, बट उसमें कोई डरने की जरूरत नहीं है और ऐसी कोई खास फीलिंग भी नहीं होती वो। और मेरे को इसकी एग्जैक्ट साइंस नहीं पता, लेकिन hair removal क्रीम यूज़ करने के बाद बाल काफ़ी धीरे आते हैं वापस और स्मूथ भी आते हैं, तो आपको वहाँ पे कोई ऐसे इचिंग वगैरह भी नहीं होती, प्रॉब्लम नहीं होती। अब hair removal क्रीम यूज़ करने से पहले जिस एरिया में यूज़ कर रहे हो वो एकदम साफ होना चाहिए, वॉश्ड होना चाहिए, क्योंकि अगर वहाँ पे डर्ट वगैरह लगी होगी तो क्रीम उतने अच्छे से काम नहीं कर पाएगी। और करना कुछ भी नहीं है उस एरिया में, बस आपको क्रीम फैलानी है, चार पाँच मिनट वेट करना है या जितना भी उस क्रीम के ऊपर लिखा हुआ है कितना वेट करना है, एंड फिर वो साथ में एक पैचुला टाइप का देते हैं, उससे आप वो सारा रिमूव कर सकते हो, सारे बाल उतर के आ जाएंगे। एंड हाँ, जस्ट लाइक मैंने सारे दूसरे मेथड्स में आपको बोला है, ये करने के बाद उसको थोड़ा सा वॉश करके उस पर कोई अच्छी सी क्रीम जरूर लगा लेना। hair removal क्रीम ठीक ठाक सस्ती आती है, बजट में होती है, बट हाँ अगर आप ये सोचोगे कि आप hair removal क्रीम पूरी बॉडी पे यूज करोगे तो आप लुट जाओगे, पैसे बर्बाद खत्म हो जाएंगे। तो मैं कहूंगा कि आप इसे सिर्फ स्पेसिफिक एरियाज के लिए रखो, जैसे कि अगर आप चाहते हो कि चेस्ट का जो पार्ट टी शर्ट के मतलब शर्ट के अंदर से दिखता है, या फिर आ, मैं तो सिर्फ प्राइवेट एरियाज के लिए यूज करूंगा। नेक्स्ट तरीका बाल हटाने का बॉडी से है वैक्सिंग। नहीं, कोविड वैक्सीन की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं वैक्सिंग की बात कर रहा हूं। वैक्सिंग में बेसिकली आपकी स्किन पे जहां पे आपके बाल है उसके ऊपर वैक्स लगाते हैं, फिर उसके ऊपर एक कपड़ा लगाते हैं, और फिर क्योंकि अंदर वैक्स के अंदर आपके बाल एकदम चिपक चुके होते हैं, जैसे ही कपड़ा जोर से खींचते हैं तो आपके बाल भी वैक्स के साथ उतर के आ जाते हैं। अभी आप घर पे भी कर सकते हो, सैलो जाके भी करवा सकते हो। और मैं कहूंगा कि अगर आप वैक्सिंग करवा रहे हो तो कुछ ही एरियाज है जहां पे वैक्सिंग का सेंस बनेगा, क्योंकि इतना ज्यादा दर्द होता है वैक्सिंग में, मतलब खतरनाक, एपिलेटर से कम बट बहुत ज्यादा दर्द। जैसे कि अगर आप अपनी आर्म्स को वैक्स करवाना चाहते हो तो करवा सकते हो, फोर आर्म्स को मत करवाना, फिर वो एक मैनली फील चली जाती है, जो अगर आपको अच्छी लगती है तो मत करवाना, आपको मैनली फील नहीं अच्छी लगती तो आपकी मर्जी है। अपनी एस को तो हमेशा आपको वैक्स ही करना चाहिए, वहां पे trimmer वगैरह कुछ मत यूज करना, क्योंकि trimmer के बाद जो वहां पे बाल आते हैं ना, फिर जब आप बैठते हो वो दबते हैं और इनग्रोन हेयर हो सकता है। तो बेस्ट है कि आप वैक्स कर लो अपनी एस को अगर आप एस से बाल हटाना चाहते हो। वैक्स की एक और बहुत बढ़िया जगह है आपकी बैक। उसमें दिक्कत सिर्फ ये है कि बैक इतनी बड़ी होती है कि इतना ज्यादा वैक्स करोगे तो बहुत दर्द झेलनी पड़ेगी।
लेकिन तरीका तो बहुत अच्छा है क्योंकि वैक्स करने के बाद आपके बाल बहुत टाइम तक नहीं आते। बेसिकली वैक्स, एपिलेटर, ये दोनों ही ऐसे तरीके हैं जो कि बाल को रूट से उखाड़ देते हैं, इसलिए बहुत लंबे टाइम तक आपके वहां पे बाल नहीं आएंगे। और वहीं trimmer, शेव वगैरह, उनसे क्या होता है कि वो सिर्फ सरफेस सरफेस से काटते हैं तो बहुत जल्दी बाल वापस आ जाता है। बट हाँ, वैक्स में देखो पेन नेक्स्ट लेवल का होता है, ठीक है, तो आपको वो झेलना सीखना पड़ेगा। बट सही है ना, क्योंकि वैक्स के बाद बाल उतनी जल्दी आते नहीं, तो आपको बहुत टाइम बाद वैक्स करवानी होती है, तो उतना तो आप झेल सकते हो। मैं, मैं पर्सनली नहीं झेलता, मैं trimmer कर लूंगा हर हफ्ते, लेकिन वैक्स नहीं करवाऊंगा। और वैक्स करने के बाद क्योंकि रूट से सारे बाल हट चुके होते हैं तो स्किन बहुत स्मूथ हो जाती है, तो आपको ऐसा कोई इचिंग वगैरह नहीं होती। बस वो करने के बाद ऐसे एलोवेरा वगैरह कुछ लगा लेना अगेन, क्योंकि आपके पोर्स ओपन हो जाते हैं। और वैक्स करने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि पक्का से अपनी स्किन को ड्राई कर लेना। एक तो मैं कहूँगा एसी में बैठ के करना वैक्स जो भी करनी है, और उससे जस्ट पहले एकदम से पाउडर डालना, और ये प्रोसेस ना जल्दी जल्दी करना, नहीं तो अंदर से स्वेट आ जाएगा तो वैक्स काम नहीं करेगी। अब वैक्स करने की कॉस्ट भी काफ़ी कम होती है, तो उस हिसाब से आपको काफ़ी अच्छा तरीका लग रहा होगा। इसमें एक्चुअली दिक्कत सिर्फ पेन की है, मतलब एनीवे नेक्स्ट तरीका बॉडी हेयर रिमूव करने का है लेज़र। नहीं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप लेज़र लाइट लेके अपने बॉडी में मारोगे तो वो हो जाएगा, मतलब ये सॉरी बहुत गंदा जोक था। बट लेज़र होता है एक क्लिनिकल तरीका जो कि आप किसी स्पेशल क्लिनिक में जाते हो और वहां पे वो कुछ स्पेशल टाइप की लेज़र आपके बालों पे मारते हैं, तो आपका हेयर ग्रोथ बहुत कम हो जाता है। यार अब क्योंकि ये एक क्लिनिकल प्रोसीजर है तो मैं रेकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि मैं होता भी कौन हूँ ऐसी चीज़ें रेकमेंड करने वाला। ये आपको किसी डॉक्टर से ही बात करनी पड़ेगी कि आपके लिए सही है या नहीं है। लेकिन हाँ, ये आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा आसान कर देता है, क्योंकि इसके बाद आपके बाल आते ही नहीं है, मतलब ऐसा सिर्फ ट्वेंटी परसेंट आएंगे। तो मेरे ऐसे काफ़ी दोस्त हैं जिन्होंने अपनी बैक पे और चेस्ट पे लेज़र करवाई हुई है। इसमें पेन वगैरह कुछ होता नहीं है, बाल वापस आते ही नहीं है, बहुत मुश्किल से आते हैं। लेकिन ये है कि आपको काफ़ी बार डॉक्टर के पास जा जाके आई थिंक छः या आठ सेशंस लेने पड़ते हैं, तब जाके कुछ इफेक्टिव होता है। इसकी कॉस्ट अगेन सबसे ज़्यादा है, बट हाँ एक बार ही आपने करवा लिया तो आपकी हेयर ग्रोथ बहुत कम हो जाती है। लेकिन यहाँ मेरा एक पॉइंट सुनो, एटी नाइन्टी परसेंट बाल हट भी गए, उसके बाद थोड़े बहुत तो बचेंगे, वो थोड़े बहुत भी तो हटाने ही पड़ेंगे, तो लेजर का फायदा क्या हुआ? हाँ, अगर आप लेजर करवा के उसका ट्रिम वगैरह कर रहे होगे तो उसका प्रोसेस आसान हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि कम बाल होंगे, लेकिन करना तो पड़ेगा ही ना, टाइम तो ऑलमोस्ट उतना ही गया। लेकिन अगेन इसकी कॉस्ट बहुत ज्यादा होती है, जो कि मेरे हिसाब से एक नॉर्मल इंसान के लिए वर्थ इट नहीं है। शायद मैं करवाऊं बाद में कभी, क्योंकि मैं एक इन्फ्लुएंसर हूँ यार, मेरे को तो ये सब करवाना पड़ता है, तो मेरा धंधा है। तो यही थे सारे तरीके, इसमें से मेरे को कमेंट में जरूर बता देना कि आपको डिटेल्ड वीडियो कौन से तरीके पे चाहिए, मैं पक्का बना दूंगा हंड्रेड परसेंट। चलो मैं सब पे बना दूंगा, लेकिन जिसके सबसे ज्यादा कमेंट होंगे उसकी सबसे पहले बनाऊंगा। तो अब आ जाते हैं इस वीडियो के गिव अवे पे। इस वीडियो पे भी मैं फाइव थाउजेंड लाइक्स कंप्लीट होते ही गिव अवे करूंगा एक टू थाउजेंड रुपीज का ऑनलाइन शॉपिंग वाउचर मेरे किसी एक लकी सब्सक्राइबर को। डिटेल सारी आपके स्क्रीन पे है। Look your best, feel your best and be your best.